हेलो दोस्तों, लोकल इन्फो By TS में मैं टीपू सुल्तान आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो आज का जो अपडेट रहेगा वो है, इस वीडियो में आपको Gonpura station एकदम कंफर्म है कि रहेगा, वो कितनी दूर पर रहेगी यह हमें नहीं मालूम है। इस साइड Gonpura station है और इससे पहले जो मैं वीडियो स्टार्ट किया था तो ये नेवरा साइड था। हाँ, वीडियो की क्वालिटी थोड़ी सी गिर जाएगी क्योंकि आज मैं एंटी लाइट चलूँगा, क्योंकि अगर हमें उस साइड का अपडेट देना तो हमें चौदह किलोमीटर पैदल चलना पड़ेगा और इस साइड से जो है कि हमें छः किलोमीटर पैदल चलना चलना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं इस साइड से चल रहा हूँ। तो थोड़ा सा वीडियो उतनी अच्छी नहीं रहेगी, लेकिन अपडेट जहाँ पे जो स्टेशन होगा उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी रहेगी। तो अब वो तीन मिनट के बाद स्टेशन हो या छः मिनट के बाद हो, चलिए देखता हूँ। अगर हमें पाँच किलोमीटर चलना पड़ेगा तो अप्रोक्स आपका चार मिनट के बाद स्टेशन होगा। वो तो आप बेहतर जाने हैं कि स्टेशन कितने मिनट पे होगा, मैं तो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। तो चलिए लास्ट तक बने रहिए इस अपडेट के लिए। तो सुबह से ही आप देख सकते हैं कि काम लगा हुआ है, देखिए इस साइड और गाड़ियाँ चल रही हैं और काम लगा हुआ है। इस साइड हमें चलना होता तो वीडियो क्वालिटी बहुत अच्छी आती। और देख सकते हैं आप कि कितनी चौड़ाई ली गई है एक, क्योंकि जब मैं बड़बीघा साइड जो सर्च हुआ उसका रिकॉर्ड कर रहा था तो फोर ट्रैक वहाँ होने वाला स्टेशन के पास बोल रहा हूँ, तो इस तरीके से चौड़ाई थी। देखिए यहाँ पर गाड़ियाँ का चल रही हैं, वर्क हो रहा है मॉर्निंग से ही। और मैं आपको इस साइड लेकर चलूँगा Gonpura station. चलिए देखता हूँ आगे। तो देख सकते हैं आप कि किस तरीके से मट्टी गिराई जा चुकी है, सॉइल फिलिंग का काम चल रहा है। और इस साइड भी देख सकते हैं आप बेहतर, इसकी चौड़ाई पहले वाले से कुछ कम है जो कि आप बेहतर देख रहे हैं। और इसे भी पिचिंग किया जाएगा, गाड़ियाँ तो लगी हुई है, काम तो चल रहा है। और कितनी मट्टी है, अभी भी ये कम से कम दो मीटर की हाइट पे होगा। और इसकी हाइट ली जा रही है, हाइट पे रोड रहेगा। कुछ जगहों पे दस परसेंट जगहों पे सिर्फ हाइट नहीं किया गया हुआ है इसे, लेकिन हर जगह ये अंडरपास या ओवर ओवरब्रिज बना करके ज़मीन से लगभग लगभग बीस फीट प्लस से इसे गुजारा जा रहा है। एक अप्रोक्स मैं अंदाज़ा बता रहा हूँ। और इस तरीके से मैं आपको नेवरा साइड से अब लेकर के आ रहा हूँ और मैं आपको Gonpura station इसमें दिखाने वाला हूँ। तो जगह जगह पे इस तरह का अंडरपासेस ओवरब्रिज के लिए या फिर गाड़ियों के लिए, मतलब ओवरब्रिज ये नहीं अंडरपासेस है तो कंस्ट्रक्ट किया हुआ है। तो यहाँ पे ये मेन गोनपुरा है जो कि यहाँ पर किसी तरह का काम नहीं चल रहा है, शायद लैंड एक्विजिशन की वजह से किसी तरह का प्रॉब्लम होगा। लेकिन जस्ट आगे इससे 500 मीटर या एक किलोमीटर आगे Gonpura station का कंस्ट्रक्शन हो रहा है और काम हो रहा है या नहीं ये नहीं मालूम है, लेकिन जो स्टेशन का जो एक्चुअल जो जगह है मैं उसका अपडेट करूँगा। तो चलिए लास्ट तक बने रहिए, मैं डायरेक्ट अब वहाँ लेकर चलता हूँ। बीच बीच में थोड़ा शॉर्ट शॉर्ट्स रहेगा आपके लिए। तो ये जो देख रहे हैं ये पूरा Gonpura station का पार्ट है। देखिए आप साइड साइड में जो वहाँ रखा हुआ है प्लेटफॉर्म घेरने के लिए, लेकिन यहाँ विकास के नाम पर ठेंगा है। लेकिन आप उसे लाइक में बदल करके इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि बहुत उत्साह से मैं इसका अपडेट देने के लिए आया था। लेकिन मैं आगे चलूँगा आपको और दिखाऊँगा। और इस साइड से देखिए कितनी चौड़ाई है इसकी, फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, फ्यूचर की बात फ्यूचर में होगी। लेकिन चलिए देखता हूँ कहीं पे काम चल रहा होगा तो दिखाऊंगा। लेकिन गिट्टी वगैरह गिरी हुई है और ट्रैक्टर भी अस्सी की स्पीड मारा लगता है, उड़ा देगा हमें जैसे। तो चलिए देखता हूँ आगे का वर्क अपडेट क्या है।
तो कहीं पे भी इसका स्टेशन के लिए जो लाइन एक्वायर की गई है, जगह ली गई है, तो उसकी चौड़ाई अच्छी खासी है, मतलब फ्यूचर को देखते हुए ली गई है। हालांकि ये तो एक बिजी रूट नहीं ही होगा, लेकिन फ्यूचर को देखते हुए इसको लिया गया है। आराम से एट ट्रैक हो सकता है, लेकिन अभी ज़्यादातर तो जहाँ जहाँ मैं देखा हूँ ट्रैक प्लेटफॉर्म दो है, लेकिन ट्रैक थ्री फोर का कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। तो इस तरीके से और भी जो ऐसा जैसा होगा मैं बताऊंगा। लेकिन ये जो स्टेशन है, आप ये जो देख रहे हैं, ये नेवरा साइड से फर्स्ट स्टेशन है गोनपुरा, और daniyawan साइड से ये लास्ट है, उसके बाद फिर नेवरा। नेवरा ऑलरेडी पहले से एग्जिस्ट है, जिसकी वजह से मैं उसका जिक्र नहीं कर रहा हूँ कि वो स्टेशन, हाँ वो जंक्शन होगा, उसका वीडियो आपको मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए आगे तार वगैरह बहुत कुछ गिरा हुआ है, मैं आपको वो दिखाऊँगा। तो देख सकते हैं आप कि यहाँ गिट्टी ला करके रखा हुआ है, सैंपल जो लिखा होता है उस वो वाला, और यहाँ पर लेबर लगे हुए हैं, वो गिट्टी इकट्ठा कर रहे हैं, मट्टी वगैरह का थोड़ा बहुत काम चल रहा है। और आगे में आपको पेड़ के पास तो नहीं दिख रहा होगा, हमें दिख रहा है, तो तार वगैरह वहाँ पर ला कर रखे हुए हैं, वो भी मैं दिखाऊंगा। और एक्चुअल लुकिंग देख लीजिए आप कि gonpura station का जो है कि वो कॉलेज है, तो वहाँ से थोड़ा सा पहले से रहेगा। तो इस तरीके से इसकी चौड़ाई है और अच्छी खासी चौड़ाई है, लगभग सौ मीटर प्लस है। तो चलिए मैं आपको पूरा दिखाने की कोशिश करता हूँ वहाँ तक, और हर वो चीज़ दिखाना चाहता हूँ जो मैं देखूँगा। तो लास्ट तक बने रहिए gonpura station के लिए। वैसे अभी किसी तरह का कंस्ट्रक्शन नहीं हो रहा है, छोटा मोटा हो रहा है, लेकिन जब कंस्ट्रक्शन होगा तो बहुत फास्ट होता है, नहीं तो बहुत स्लो होता है। हालांकि इसे कंस्ट्रक्ट करने में ज़्यादा टाइम लगेगी नहीं, आराम से ये दो महीने में कंस्ट्रक्शन प्लेटफॉर्म बना दिया जाएगा, बाकी स्ट्रक्चर वगैरह में टाइम लगेगा। तो चलिए देखता हूँ। स्टेशन में वायर वगैरह बिछाने के लिए सब ला करके रखा हुआ है, आप बेहतर देख सकते हैं, ये पाइप वगैरह और बॉक्स वगैरह। तो अप्रोक्स neora station से ये पहली जो स्टेशन है गोनपुरा neora daniyawan का, तो इसकी डिस्टेंस अप्रोक्स साढ़े छः से सात किलोमीटर का डिस्टेंस है, जो कि आप बेहतर देख रहे हैं। और ये इसका एंडिंग पॉइंट है जहाँ पर आपको हाइट दिख रहा है, और उस साइड से वो जो देख रहे हैं आप, उसका हाइट लगभग एक किलोमीटर दूर, देखिए धुंधला भी दिख रहा है जूमिंग करने पर, ये मेरा लास्ट जूमिंग है। तो अप्रोक्स एक किलोमीटर का स्टेशन रहेगा। ऐसे तो जनरली सात सौ आठ सौ मीटर होता है, लेकिन कुछ भी हो सकता है। इतनी जगह है इनके पास, मतलब गवर्नमेंट के पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, जिसके लिए कंस्ट्रक्ट की जाएगी स्टेशन को। फ्यूचर की बात फ्यूचर में होगी, कितना एरिया रहेगा, क्या रहेगा क्या नहीं, लेकिन वहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट है और ये इसका एंडिंग पॉइंट है। लेकिन मैं आपको वहाँ तक लेकर चलूँगा, दिखाऊँगा। तो चलिए रास्ते तक बने रहिए। तो काफ़ी संख्या में तार ला कर रखी हुई है, देखिए इस तरह का, देखिए दूर दूर तक तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर घोड़परास अक्सर हमें घोड़परास मिल जाता है। देखिए चल रही है सवेरे सवेरे, और मैं आपको पूरा एकदम पुनपुन साइड तक, पुनपुन घाट तक लेकर चलूँगा, क्योंकि उसके बाद फिर हमें रूट नहीं है जाने के लिए। और इस तरीके से इस स्टेशन को देखिए गिट्टी वगैरह सब रखा हुआ है।
चलिए देखता हूँ आगे का, थोड़ा दूर चल करके फिर इस वीडियो को एंड करूँगा। तो मैं इसलिए कर रहा था कि ये एंडिंग है क्योंकि इसकी चौड़ाई ज़्यादा नहीं है। ये जो पुल पुलिया आप देख रहे हैं तो इसकी चौड़ाई ज़्यादा नहीं है और ये इसका एंडिंग पॉइंट रहेगा स्टेशन का। और इस साइड से फिर मैं और आपको अपडेट दूंगा। तो देखिए इस तरह देख सकते हैं आप कि इसकी ज़्यादा लेंथ नहीं है या विड्थ नहीं है। और अभी ट्रैक के काम में देख रहे हैं कि अभी मट्टी भरने का ही मेन काम बाकी है। ऐसे मेजर वर्क इस रूट में कर लिया गया, वो मेजर वर्क पुल पुलिया जो भी है मट्टी भरने का काम तो इतनी गाड़ी लगी है, लगी हुई है कि दो दिन में उसे कंप्लीट किया जा सकता है इस तरीके से। और देख सकते हैं आप बेहतर कितनी शानदार इस साइड से वीडियो बनती। लेकिन अफसोस कि मैं चौदह किलोमीटर तो नहीं चल सकता हूँ, लेकिन छः छः किलोमीटर ज़रूर चल सकता हूँ, जबकि तीन किलोमीटर में लगभग कवर कर चुका हूँ। चलिए देखता हूँ आगे। तो देख सकते हैं आप कि मॉर्निंग से काम लगा हुआ है और मैं इस साइड से आपको गोनपुरा साइड से लेकर के आया और दूर जो है कि गोनपुरा है, दो किलोमीटर के लपेट में होगा स्टेशन और लगभग मैं दस किलोमीटर चल चुका हूँ। तो मैं हर जगह पुल पुलिया था तो अपडेट देना बेहतर नहीं समझा आपको। और ये पहला रोड है, मतलब नेरा साइड से गाड़ी पकड़ने के लिए आपको patna, जो कि लगभग दस किलोमीटर या साढ़े दस किलोमीटर की डिस्टेंस पे है। और इस साइड से जो है कि ये पुनपुन घाट होते हुए patna चली जाएगी। और मैं आपको पूरा अपडेट दिया। तो हाँ, आप इस रूट में gonpura station से आप बाइक लेके आ सकते हैं यहाँ तक, अभी प्रेजेंट में सही है, आप अच्छे से अपडेट दे सकते हैं। लेकिन बारिश के दिनों में मैं नहीं कर सकता हूँ। देखिए पुल पुलिया काम चल रहा है, ये हो सकता है कि फ्यूचर में अंडर पासेज हो, क्योंकि एक वो है, ये की है, ये रोड है। तो ऐसा हर जगह कंस्ट्रक्ट किया गया है कि गाड़ी रुके नहीं, ना ही ट्रेन रुके, ना ही पब्लिक रुके गाड़ी के लिए। तो अंडर पास से ये रोड डाउन होकर के फ्यूचर में हो सकता है कि ये हो जाए। तो मेन वर्क जो मेजर वर्क है ये पुल है, आगे पुल बन रहा है पुनपुन नदी पे, तो इसका अपडेट अलग से रहेगा। तो चलिए अब मैं वीडियो को यहीं करता हूँ, किसी और पार्ट में मिलूंगा। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए thank.